Agra की जामा मस्जिद की सीढ़ियों के नीचे श्री कृष्ण की मूर्ति दबी होने के विवाद में कोर्ट ने 11 जुलाई को अगली तारीख दी है। दरअसल जामा मस्जिद की सीढ़ियों में श्री कृष्ण के प्राचीन विग्रह होने का दावा करते हुए कथावाचक devkinandan thakur ने कोर्ट में एक याचिका दायर की थी। इस याचिका में मांग की गई कि आगरा के जामा मस्जिद की सीढ़ियों की खुदाई कर श्री कृष्ण के विग्रह को निकाला जाए। कोर्ट की ओर से इस मामले में नोटिस जारी कर 31 मई को सभी पक्षों को अपना जवाब दाखिल करने के लिए बुलाया गया था, मगर सुन्नी सेंट्रल waqf board से कोई भी पक्षकार हाजिर नहीं हुआ। ऐसे में कोर्ट ने अब सुनवाई के लिए 11 जुलाई को अगली तारीख दी है। साथ ही इस मामले में याचिका लगाने वाले पक्ष ने जामा मस्जिद के भौतिक निरीक्षण के लिए भी अदालत से अमीन की नियुक्ति करने के लिए मांग की थी। उस पर भी अब 11 जुलाई को ही अगली सुनवाई होगी। दरअसल ये याचिका 11 मई को दायर की गई थी, जिसमें कथावाचक devkinandan thakur ने दावा किया था कि आगरा की जामा मस्जिद में जो सीढ़ियां हैं उसके नीचे श्री कृष्ण भगवान की मूर्तियां दबी हुई हैं। देवकी नंदन ने यह भी दावा किया कि 1670 में औरंगजेब ने मथुरा में भगवान श्री कृष्ण जन्म स्थान पर प्राचीन केशव देव मंदिर को तोड़कर वहां मस्जिद बनवा दी थी।